हे गाइस, कैसे हो यार सब लोग। आज का हमारा टॉपिक है UrineFormation. UrineFormation बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे यूनिवर्सिटी एग्जाम्स के लिए। इसमें हम यूरिन कैसे स्टार्टिंग से लेकर के कैसे फिल्टर आउट होता है, उसमें क्या प्रोसेस होती है, कौन-कौन सी मेम्ब्रेन्स इन्वॉल्व होती हैं, वो पढ़ने वाले हैं। फिर उसके बाद reabsorption क्या होता है वो सब हम पढ़ेंगे, कहाँ से reabsorption होता है, ट्यूबुलोग्लोमेरुलर फीडबैक क्या होता है, स्टार्लिंग हाइपोथेसिस क्या होता है, कौन-कौन से ऐसे प्रेशर हैं जो एक्ट करते हैं। तो ये जो है ओवरऑल मैं कहूँगा एक बड़ा लेक्चर है, इसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं और बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी निकल के आते हैं इसमें से। सो फर्दर आई गेस और ना टाइम वेस्ट करते हुए हम लोग शुरू करते हैं आज का हमारा लेक्चर। बस एक दो चीज़ें और नहीं कहूँगा कि अगर तुम लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो, और बाकी अगर तुम्हारे कोई डाउट्स होते हैं इंस्टाग्राम पे मेरे को पूछ सकते हो, या फिर टेलीग्राम चैनल भी तुम लोग ज्वाइन कर सकते हो अपडेट्स के लिए। सो, आज हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं ग्लोमेरुलर filtration कैसे होता है, filtration मेम्ब्रेन क्या होती है, filtration का प्रोसेस क्या होता है, रेगुलेशन कैसे होता है, फोर्सेस कौन कौन से इन्वॉल्व होते हैं, स्टार्लिंग हाइपोथेसिस एंड reabsorption. ये सारी चीज़ें जो हैं हम आज के लेक्चर में कवर करने वाले हैं। थोड़ा सा बड़ा बड़ा लेक्चर है बट कॉन्सेप्ट्स काफ़ी सारे हैं इसमें। सो, सबसे पहले ये समझते हैं कि filtration मेम्ब्रेन क्या होती है। हमने अभी पढ़ा है कि जो बोमैन्स कैप्सूल होती है, है ना, बोमैन्स कैप्सूल होती है, फॉर एग्जांपल ये है हमारी बोमैन्स कैप्सूल, ठीक। इसमें जो है एक आती है एफरेंट आर्टेरियोल और एक होती है इसमें इफरेंट आर्टेरियोल जो यहाँ से जाती है, ठीक है। मैंने सिंपल डायग्राम बनाया अंडरस्टैंडिंग के लिए। तो अगर मैं इसको मैग्नीफाई करूं, थोड़ा सा अगर मैं बड़ा डायग्राम बनाऊं, ये है मेरा बोमैन्स कैप्सूल ब्लैक में और ये है मेरा क्या आर्टेरियोल। यहाँ पे क्या है, glomerulus बनता है, पूरा पूरा नेटवर्क होता है कैपिलरीज का। तो ये होता है हमारा glomerulus, ठीक है। ये हो गया क्या, glomerulus. glomerulus कुछ नहीं, बस एक बंच ऑफ कैपिलरीज होता है, क्लियर। और ये है मेरा बेसमेंट, सॉरी बेसमेंट मेम्ब्रेन, ये है मेरा बोमेन्स कैप्सूल, क्लियर, ठीक है। फिर यहाँ पे और एक चीज प्रेजेंट होती है जिसका नाम है बेसमेंट मेम्ब्रेन। बेसमेंट मेम्ब्रेन किसकी होगी, हमारे जो glomerulus की कैपिलरीज हैं उनकी बेसमेंट मेम्ब्रेन प्रेजेंट होगी, ठीक है। ये जो मैंने थिक करा है अभी पोर्शन को, ब्लू में जो मैंने पोर्शन मार्क करा है, ये है मेरा बेसमेंट मेम्ब्रेन। बेसमेंट मेम्ब्रेन जो एंडोथीलियम है उसका बेस है, क्लियर। वो किसके ऊपर टिकी हुई है, बेसमेंट मेम्ब्रेन के। तो वो एक लेयर जुड़ जाती है हमारे किसमें, filtration मेम्ब्रेन में। तो क्या क्या चीजें हमारी filtration मेम्ब्रेन बनाती हैं, एक हो गया हमारा क्या, हमारा glomerulus हो गया। दूसरा क्या है, दूसरा है बेसमेंट मेम्ब्रेन, बेसमेंट मेम्ब्रेन, और तीसरा है बोमेन्स कैप्सूल। बोमेन्स कैप्सूल में specifically special type of cells present होते हैं जिनको हम कहते हैं पोडोसाइट्स। पोडोसाइट्स, क्लियर। क्या होता है, इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स होते, इनका एक कैरेक्टरिस्टिक होता है कि ये ऐसे इनके पास विलाई प्रेजेंट होते हैं, विलाई कह लो या फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस कह लो, ये प्रेजेंट होते हैं। इनके थ्रू जो सबस्ट्रेट है हमारा फिल्टर होके जाता है, ठीक है। अब इसका क्या रोल है हम आगे जाकर के देखेंगे कि बेसिकली जो हमारे बड़े मॉलिक्यूल्स हो गए जैसे रेड ब्लड सेल्स हो गए और प्लस प्रोटीन्स हो गए, तो उनको अलाउ नहीं करता है जाने के लिए। बाकी जो हमारे नॉर्मल इलेक्ट्रोलाइट्स हो गए, ग्लूकोज हो गया, इन सारी चीज़ों को वो जाने देगा, लेकिन बड़े मॉलिक्यूल्स जैसे कि प्रोटीन और रेड ब्लड सेल उनको नहीं जाने देता है। Clear, okay. So UrineFormation क्या है, कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होती है involving multiple steps that take place in the kidneys. It ensures the removal of waste products from the blood stream and the regulation of water electrolyte balance and blood pressure. Process can be broken down into three steps. एक है हमारा glomerular filtration, reabsorption and secretion. Secretion का एक पूरा अलग से टॉपिक है, उसका एक अलग से ही पूरा वीडियो बनेगा, और बाकी अभी आज हम filtration और reabsorption पे बात करेंगे। Okay, glomerular filtration, filtration membrane मैंने अभी पढ़ाई। Filtration मेम्ब्रेन में क्या क्या है, एंडोथेलियम ऑफ ग्लोमेरुलर कैपिलरीज होते हैं, इनर लेयर होती है, फेनेस्ट्रेटेड होती है, meaning it has pores that allow the water and small molecules to pass but retain larger molecules like blood cells. Clear? Okay. Basement membrane, this middle layer is a gel-like structure that acts as a selective barrier, further preventing the passage of large proteins and molecules while allowing smaller solutes to pass through. देखो, सबसे पहले तो जो हमारी filtration मेम्ब्रेन है, सबसे पहले जो हमारी एंडोथीलियम की लेयर है, है ना, सबसे पहले तो वही आ जाएगी, ये एंडोथीलियम की लेयर आ गई, क्लियर। फिर उसके बाद क्या है प्रेजेंट, उसके बाद इसकी बेसमेंट मेम्ब्रेन है, है ना, ब्लू कलर में मैंने बेसमेंट मेम्ब्रेन बनाई है और चलिए ये रही, ठीक है। तीसरी चीज क्या है, ये बोमेन्स कैप्सूल की लेयर, क्लियर, ये है हमारा बोमेन्स कैप्सूल, ऐसे समझ लो, ठीक, ये हमारा बोमेन्स कैप्सूल है और इस पे हमारे पोडोसाइट्स प्रेजेंट होते हैं, क्लियर, पोडोसाइट्स ऐसे प्रेजेंट होते हैं फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस के साथ। ये हमारी तीन लेयर होती हैं, किसकी, filtration मेम्ब्रेन की, क्लियर। लास्ट में क्या, पोडोसाइट्स है visceral layer of the Bowman's capsule. These cells have foot like extensions like called pedicels, creating filtration slits that further restrict the passage of large molecules जैसे कि प्रोटीन और रेड ब्लड सेल्स। बेसिक हमारा क्या है यहाँ पे कि जो हमारे छोटे मॉलिक्यूल्स हैं, इलेक्ट्रोलाइट जैसे कि sodium, chloride, H plus ions, potassium ions, bicarbonate ions, ये सब चले जाएं, प्लस उसके साथ साथ वाटर चला जाए, प्लस उसके साथ साथ ऐसे जो और भी वेस्ट प्रोडक्ट है जैसे कि यूरिया है वो चला जाए, लेकिन प्रोटीन्स और रेड ब्लड सेल्स ना जा पाए। क्यों? सॉरी, प्रोटीन्स और ब्लड सेल्स, जितने हमारे सेल्स हैं, platelets, white blood cells, red blood cells, ये ना जा पाए, ये हमारे filtration मेम्ब्रेन का काम होता है। क्लियर? इन सब चीजों को रिस्ट्रिक्ट करना। ओके ओके। फिर filtration प्रोसेस कैसे होती है, देखो यहाँ पे जो है हमारा ब्लड चलता रहता है, ठीक है। इसको वापस से बनाते हैं। ये कैपिलरी में से जो है ब्लड मेरा जा रहा है। अब इसमें ना पोर्स प्रेजेंट हैं, क्लियर, पोर्स जो है पैसेजेस हैं, ठीक। तो यहाँ से जो है हमारे वाटर मॉलिक्यूल्स लीक आउट हो जाएँगे, हमारे इलेक्ट्रोलाइट जो है लीक आउट हो जाएँगे। ये एक नॉर्मल प्रोसेस इसमें से होगी, ठीक। So blood pressure and filtration. Blood pressure is the glomerular capillaries called glomerular hydrostatic pressure. Forces plasma and dissolved substances through the filtration membrane into the Bowman's capsule. The high pressure is maintained by the difference in diameter between the wider afferent arteriole and narrower efferent arteriole. Clear? क्या होता है, जो एफरेंट आर्टेरियोल होती है उसका डायमीटर बड़ा होता है, उसका डायमीटर जो होता है बड़ा होता है देन एफरेंट आर्टेरियोल, छोटा डायमीटर होता है उसका। यहाँ से जो है सारी चीजें निकलती रहती हैं प्रेशर के कारण। देखो क्या यहाँ पे तो मैंने जो है कैपिलरी एकदम सीधी बना दी है, लेकिन ऐसी होती नहीं है। ये जो होती है काफी यहाँ पे ऐसे मिक्स होकर के ऐसे घूम घूम के घूम घूम के जाती है। मेन पर्पस क्या है कि जितनी देर को यहाँ पे ब्लड रहेगा उतने अच्छे तरीके से filtration हो पाएगा, ठीक है। अगर ब्लड मैं यहाँ पे जल्दी से निकाल दूँगा तो थोड़ा सा ही अमाउंट जो है फिल्टर आउट हो पाएगा, बाकी सारी चीजें घूमती रहेंगी मेरे ब्लड में, इफेक्ट करेंगी। लेकिन जितना ज्यादा मैंने इसका सरफेस एरिया जो है इंक्रीज कर दिया है, इसको कॉन्वोल्यूटेड बना के, इसको घुमा घुमा के, तो उससे जो है आराम से सारी चीजें धीरे धीरे निकलती रहेंगी। क्लियर? तो यही हमारा मेन पर्पस होता है glomerulus के कॉन्वोल्यूटेड घूमे हुए होने का। फिल्ट्रेट कंपोजिशन क्या है? फिल्ट्रेट कंपोजिशन जो होता है the resulting fluid known as the glomerular filtrate. Filtrate क्या, जो यहाँ से निकल के आ गया। इसमें क्या क्या प्रेजेंट होगा? Water, glucose, amino acids, ions such as sodium, potassium and chloride, urea present होगा and other small molecules. Large proteins and red blood cells जो होते हैं हमारे, रेड ब्लड सेल्स सिर्फ यहाँ पे आरबीसी की बात नहीं हो रही, यहाँ पे सारे जैसे कि आरबीसी हो गया, डब्ल्यूबीसी हो गया एंड प्लेटलेट्स हो गए, इन सारी चीजों को जो है अलाउ ये नहीं करेगा आने इसके लिए, ठीक है, ओके। फिर इसके बाद हम बात करेंगे प्रेशर्स पे कि कौन कौन से ऐसे प्रेशर होते हैं जो इस पे एक्ट करते हैं। देखो जो हमारा कैपिलरी में से ब्लड जा रहा है, एक तो ये पॉजिटिव प्रेशर लगाएगा कि ये बाहर की तरफ धकेलेगा कि जाओ तुम यहाँ से निकलो और फिल्टर आउट होकर के जाओ बोमेन्स कैप्सूल में, ठीक, ओके। दूसरी चीज क्या है? दूसरी चीज यहाँ पे बोमेन्स कैप्सूल में ऑलरेडी थोड़ा सा सॉल्यूट जो है प्रेजेंट है, है ना। यहाँ पे फॉर एग्जांपल ये मैं बना रहा हूँ सॉल्यूट है, ठीक है।
ये सॉल्यूट है, ये सॉल्यूट जो है इसके ऊपर नेगेटिव प्रेशर लगाएगा, इसको बोलेगा कि मत आ यहाँ पे, हम लोग ऑलरेडी हैं। तो ये इसका जो है, इसका फिल्टर आउट होने का प्रोसेस जो है थोड़ा धीरे करेगा, उसको नहीं आने देगा यहाँ पे। क्लियर? ओके। फिर यहाँ पे इंटरस्टिशियल स्पेस में भी जो है आसपास की जो जगह है इंटरस्टिशियल स्पेस, यहाँ पे भी कुछ सॉल्यूट्स प्रेजेंट होंगे, कुछ आयंस प्रेजेंट होंगे, कुछ मॉलिक्यूल्स ऐसे, ऐसे प्रेजेंट होंगे, कुछ मॉलिक्यूल्स ऐसे प्रेजेंट होंगे जो इसको अलाउ नहीं करेंगे फिल्टर होने से। तो ये भी जो है एक इस पे प्रेशर लगाता है कि यहाँ से भागो। क्लियर? तो अब यही सारे जो तीन प्रेशर है इनका हम नाम देंगे, जैसे कि कोलॉइडल ऑस्मोटिक प्रेशर होता है, हाँ कोलॉइडल ऑस्मोटिक प्रेशर होता है एक, जैसे कि यहाँ पे जो प्रोटीन्स प्रेजेंट है, ये प्रोटीन्स भी जो है वाटर को रिटेन करते हैं, ये वाटर को निकलने नहीं देते इतनी आसानी से। तो ये भी जो है कि नेगेटिव प्रेशर लगाएँगे इस पे, इसको खींचेंगे कि नहीं मैं तुमको नहीं जाने दूँगा, वाटर मॉलिक्यूल्स को रोकेंगे, और भी जो मॉलिक्यूल्स हैं हमारे आयंस वगैरह हैं उनको रोकेंगे जाने से। ये होता है एक हमारा कोलॉइडल ऑस्मोटिक प्रेशर। ठीक है, ये क्या होता है जो, अ, आता है जो बाहर जो प्रमोटिंग फैक्टर है, जो प्रमोट कर रहा है बाहर निकल को, इसको कहते हैं हम हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर। क्लियर? तो इसी चीज के बारे में अभी हम पूरा पढ़ेंगे टेक्निकलिटी में। मोटा मोटा मैंने पूरा बता दिया तुमको क्या कॉन्सेप्ट है यहाँ पे, मैंने तुमको पूरा बता दिया है। फोर्सेस कौन कौन से इन्वॉल्व होते हैं? फोर्सेस होते हैं हमारे, एक होता है glomerular hydrostatic pressure, GHP short form है इसका। क्या होता है, जो blood pressure होता है वो उसको प्रमोट करता है बाहर निकलने के लिए कि यहाँ से फिल्टर आउट हो और जाओ सॉल्यूट बनो। ग्लोमेरुलर कैपिलरीज में से लगता है, within the glomerular capillaries typically around 50 mmHg होता है, विच प्रमोट्स filtration, प्रमोट करेगा। बाकी सारे जो फैक्टर हैं यहाँ पे उसको डिमोट करेंगे, उसको नहीं फिल्टर आउट होने देंगे। ठीक। सेकेंड हमारा capsular hydrostatic pressure, pressure exerted by filtrate in the Bowman's capsule, इसको हम कहेंगे क्या, कैप्सुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर। कैप्सूल में प्रेजेंट है, बोमैन्स कैप्सूल में ऑलरेडी सॉल्यूट प्रेजेंट है, तो उसको हमने नाम दे दिया capsular hydrostatic pressure. Okay, around कितना होता है ये, 15 mmHg होता है approximately. Blood colloid osmotic pressure, यानी कि हमारा जो प्रोटीन्स लगाएँगे प्रेशर, उसको हमने ब्लड कोलॉइड ऑस्मोटिक प्रेशर, जहाँ पे कोलॉइड शब्द आ गया वहाँ पे तुम समझ लेना प्रोटीन्स की बात हो रही है। ठीक। The osmotic pressure due to plasma protein that tends to draw water back into the capillaries, ये कितना होता है अराउंड 30 mmHg। तो अगर मैं बोलूं कि net filtration pressure NFP, net filtration pressure कितना है, एक फैक्टर क्या है उसको प्रमोट करने वाला, एक है हमारा हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर, है ना। हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर चाहता है ब्लड हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर, ठीक है, BHP, ब्लड हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर चाहता है कि मैं जाकर के फिल्टर आउट करूँ पूरा अच्छे से जो है सामान को बाहर निकालूं, लेकिन पर क्या ऐसा हो पा रहा है? नहीं। कौन इसको डिमोट कर रहा है? एक है हमारा कौन, एक है हमारा कैप्सुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर। दूसरी चीज क्या है हमारी ब्लड कोलॉइड ऑस्मोटिक प्रेशर। ये दो चीजें क्या है, इसको डिमोट कर रही हैं, ये नहीं चाह रही है कि ये यहाँ से यहाँ पे आए, फिल्टर आउट हो, ठीक है। तो क्या होगा, B H P minus C H P plus B C O P, क्योंकि ये जो है सेम यूनिट में है, सेम नेगेटिव प्रेशर लगाएंगे उसके अगेंस्ट, क्लियर। तो क्या पढ़ा हमने, 55 एम एम एच जी होता है ये अप्रॉक्स, माइनस ये कितना 15 होता है और ये कितना 30 के अराउंड होता है। तो अगर मैं मोटा मोटा बोलूँ तो नेट प्रेशर कितना आएगा मेरा, 5 एम एम एच जी के आसपास, क्लियर। जो नेट filtration प्रेशर होगा वो 5 एम एम एच जी के आसपास होगा, five to ten, sorry five to ten M M H G के आसपास होगा। ऐसे नहीं कि सिर्फ यही एकदम फिक्स वैल्यू आती है हमेशा, थोड़ी वेरी करती है ऊपर नीचे, तो रेंज जो होती है इसकी यही होती है 5 टू 10 एम एम एच जी, ठीक है, ओके। सो यहीं पे वो पूरी कैलकुलेशन दी है मैंने, यहाँ पे 10 एम एम एच जी निकल के आया है। This positive pressure drives the filtration process resulting in the movement of fluid from the glomerular capillaries into the Bowman's capsule, clear. यही जो नेट प्रेशर आया 10 एम एम एच जी का, वो उसको प्रमोट करता है, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे किस पे, ग्लोमेरुलर filtration रेट। हम ये सब जानते हैं, ये हमने जो है हमारी इलेवेंथ क्लास की जो renal physiology का वहां पे चैप्टर था, है ना, kidney एंड इट्स फंक्शन वाला, हमने पढ़ा है। उसमें कितना होता है नेट ग्लोमेरुलर filtration रेट कितना होता है, जीएफआर नॉर्मल 125 ml पर मिनट या फिर 180 लीटर्स पर डे। इसमें से क्या 99% एब्जॉर्ब हो जाता है वापस, है ना, एब्जॉर्ब हो जाता है। नॉर्मल जो, अ, यूरिन पास आउट होता है एक दिन में, it is 1 to 1.5 litres normal एक जो कंडीशन होती है उसमें, ठीक, ओके। अब हम नेक्स्ट देखते हैं कि स्टार्लिंग हाइपोथेसिस क्या होता है। देखो स्टार्लिंग हाइपोथेसिस पढ़ाने से पहले मैं एक चीज बोलना चाहूंगा कि अगर तुम लोग को किसी भी पॉइंट पे कोई भी डाउट आ रहा है, तुम लोग एकदम मेरे को कभी भी इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, अपना डाउट क्लियर कर सकते हो, या फिर कमेंट सेक्शन हमेशा ओपन है, उसमें जाकर के तुम कमेंट्स कर सकते हो, ठीक है, उसमें अपना डाउट क्लियर करवा सकते हो मुझसे, मैं हमेशा रिप्लाई करता हूँ। सो नेक्स्ट अभी हम पढ़ने वाले हैं Starling hypothesis and Starling forces क्या होते हैं। देखो स्टार्लिंग हाइपोथेसिस क्या कहता है, the Starling hypothesis describes how fluid moves across capillary walls based on the balance of four main forces known as Starling forces. ऐसे चार फैक्टर्स होते हैं जिनकी वजह से ब्लड फिल्टर आउट होता है, ब्लड मूव आउट करता है हमारे केस में से, कैपिलरीज में से, ठीक। These forces determine whether fluid leaves the capillaries और enters them. Reabsorption होगा कि उसका filtration होगा, वो बाहर जाएगा। ये एट एनी पॉइंट हमारे पूरे जो nephron है उसमें हम अप्लाई कर सकते हैं। ठीक, okay. Starling forces are essential for regulating fluid balance in tissues, ensuring that nutrients and waste products are appropriately exchanged between blood and tissues, maintaining blood volume and pressure, and preventing edema, excess fluid accumulation in tissues. Excess जब fluid accumulate होने लगता है, edema होने लगता है, तो उसमें भी ये सारे फोर्सेस, ये हर एक सेल के लिए एप्लीकेबल है, not just nephrons, हर एक सेल के लिए ये एप्लीकेबल है। ठीक, सो अभी हम जो है चार फोर्सेस के बारे में बात करने वाले हैं, तीन इनमें से हम डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। ब्लड हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर, उसके बारे में हम बात कर चुके हैं। दूसरा है हमारा क्या, कैप्सुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर, उसके बारे में बात कर चुके हैं। एंड तीसरा है हमारा ब्लड कोलॉइड ऑस्मोटिक प्रेशर, इसके बारे में बात कर चुके हैं। चौथा हम बात करेंगे इंटरस्टिशियल फ्लूइड प्रेशर, जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड प्रेजेंट होता है किसी भी सेल के आसपास, वो जो प्रेशर लगाता है, जनरली इसको जो होता है हम नेग्लिजिबल कंसिडर करते हुए चलते हैं, क्योंकि ये उतना ग्रेटर फोर्स लगा नहीं पाता है कभी। तो ये सारे फैक्टर्स जो होते हैं रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसके लिए, हमारे filtration के लिए, reabsorption के लिए, इन दोनों चीजों के लिए ये जो होते हैं रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ठीक है, कैपिलरी हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर हम जानते हैं क्या होता है, हम पढ़ चुके हैं। blood pressure होता है विद इन द कैपिलरीज, ये पुश करता है फ्लूइड को out of the capillaries and typically higher at arterial end of the capillary और 35 mmHg होता है approximately and lower at the venular end. क्यों ऐसा होता है? क्योंकि ऑक्सीजन का एक्सचेंज होता है यहाँ पे, जो आर्टरीज होती हैं उनमें ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है और जो वेन्यूल्स होते हैं, वेन्स होती हैं, उनमें हमारा कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा बढ़ जाता है, तो उसकी वजह से यहाँ पे मॉलिक्यूल डिफरेंस की वजह से भी हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर जो होता है वो चेंज हो जाता है। ठीक है, सेकेंड हमारा क्या है, इंटरस्टिशियल फ्लूइड हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर। वही जो इंटरस्टिशियल का फ्लूइड प्रेजेंट है वो जो प्रेशर लगाएगा उसको हम बोलेंगे क्या, interstitial hydrostatic fluid hydrostatic pressure. ठीक है, the pressure exerted by the interstitial fluid outside the capillaries, बाहर में जो प्रेजेंट है, it tends to push fluid back into the capillaries. This pressure is close to zero or slightly negative, meaning it often, often has little effect compared to the other forces. Clear? कम ही होता है और ज्यादातर जो होता है अगर है भी थोड़ा बहुत भी एग्जिस्ट कर रहा है तो वो नेगेटिव में होगा। ठीक, उसके बाद कैपिलरी ऑन्कोटिक प्रेशर हम पढ़ चुके हैं क्या होता है, ये वही है हमारा क्या, हमारा ब्लड ऑस्मोटिक प्रेशर वाला वही है ये हमारा क्या है हमारा यहाँ पे जो है प्रोटीन, स्पेसिफिकली कौन, एल्ब्यूमिन, जो फोर्स लगाएगा, जो उसको खींचेगा, वही है हमारा कोलॉइड ऑस्मोटिक प्रेशर या फिर कैपिलरी ऑन्कोटिक प्रेशर। क्लियर। उसके बाद क्या है, interstitial fluid oncotic pressure. The osmotic pressure created by proteins present in the interstitial fluid. Interstitial fluid में जो प्रोटीन्स प्रेजेंट है वो भी एक कुछ फोर्स लगाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पे क्या काम हुआ है, देखो प्रोटीन जहां पे होगा वहां से वो वाटर को पुल करेगा। जैसे कि अगर कैपिलरीज में प्रोटीन प्रेजेंट है तो उसको वो वहां पे चाहेगा कि वाटर मेरे पास रहे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ, प्रोटीन्स जो है इंटरस्टिशियम में प्रेजेंट है, तो यहाँ पे भी वो क्या चाहेंगे कि मैं प्रोटीन को खींच लूं, प्रोटीन सॉरी वाटर को खींच लूं, वाटर जो है मेरे पास आ जाए, है ना। तो यहाँ पे ये जो है एक पॉजिटिव, बहुत ही स्लाइटली पॉजिटिव जो है यहाँ पे प्रेशर लगाएंगे, ठीक है। It pulls water out of the capillaries into the interstitial space. Generally this pressure is relatively low, about 0 to 5 mm Hg सिर्फ जो है ये उसको वाटर को पुल आउट करेंगे। बाकी क्या कर रहे थे, पुल इन, है ना, उसको अंदर रखने की कोशिश कर रहे थे कैपिलरी के, बट ये जो है उसको बाहर खींच रहा है, ठीक है, ओके। रेगुलेशन कैसे होता है जीएफआर का? देखो ऑटो रेगुलेशन यानी कि अपने आप ही जो है सारी चीजों को देख दाख करके अपने हिसाब से चलता रहता है। सेकेंड है हमारा क्या, न्यूरल, न्यूरॉन्स जो हमारे प्रेजेंट है, न्यूरल सिस्टम जो पूरा प्रेजेंट है उसके ऊपर गवर्नेंस रखता है, उसको संभालता है, देखता है। एंड थर्ड है हमारा हार्मोनल, हार्मोन्स में ADH, aldosterone and angiotensin. Last class में हमने थोड़ा सा RAAS के ऊपर डिस्कस करा था कि renin-angiotensin-aldosterone system होता है, है ना। वो क्या करता है, वो वाटर को रिटेन करवाएगा, एल्डोस्टेरॉन जो है वो वाटर को रिटेन करवाएगा, वो sodium को रिटेन करवाएगा। उस चीज से क्या होगा, हमारा जो नेट प्रेशर है filtration का, जीएफआर जो हुआ, मतलब जो नेट प्रेशर है वो क्या होगा, वो बढ़ेगा। तो यही हमारा क्या काम होता है, यही होता है हमारा रेगुलेशन ऑफ जीएफआर। क्लियर? क्या कैसे ऑटो रेगुलेशन हो गया। Mechanism within the kidneys that maintain a consistent GFR despite fluctuations in blood pressure. इसमें क्या होगा, मायोजेनिक मेटाबॉलिज्म मैकेनिज्म होता है, सॉरी इसमें क्या होगा, मायोजेनिक मैकेनिज्म होता है, response to changes in the vessel wall tension, vessels जो है डायलेट कर जाएंगी या फिर कॉन्ट्रैक्ट कर जाएंगी। एंड ट्यूबुलोग्लोमेरुलर फीडबैक, इसके ऊपर अभी हम जो है डिस्कस करने वाले हैं, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, है ना। पांच मार्क्स में आ जाएगा, दो मार्क्स में आ जाएगा, इवन जो तुम्हारे बीस मार्क्स के क्वेश्चन आता है उनका भी पार्ट बन के आ जाता है कभी कभी। Response to the flow of filtrate in tubule, इसके ऊपर हम अभी डिटेल डिस्कशन पूरा करेंगे कि कैसे ऑपरेट करता है। न्यूरल रेगुलेशन होता है, sympathetic nervous system input can constrict afferent arterioles reducing GFR during stress और blood loss. Clear? Okay. Hormonal regulation कैसे है, एंजियोटेंसिन टू के थ्रू होगा, which constricts efferent arterioles maintaining GFR during low blood pressure and arterial natriuretic peptide ANP जिसको हम कहते हैं। उसके अलावा ADH भी होता है, प्लस उसके अलावा एल्डोस्टेरोन भी होता है, है ना, हमने पढ़ा है इसके बारे में लास्ट क्लास में। सो ये सारी चीजें जो होती हैं जीएफआर को मेंटेन करके चलती हैं, ठीक। सो गाइज आज का लेक्चर बस यहीं पे हम खत्म करते हैं। पार्ट टू में इसके आगे से हम पिकअप करेंगे एंड उसके आगे का पूरा हम ये जो है चैप्टर फिनिश करेंगे। सो, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में।